गोविंदपुर प्रखंड के चार पंचायतों को नगर निगम में शामिल करने को लेकर ग्रामीणों का आक्रोश। गोविंदपुर प्रखंड के चार पंचायत जेलगढ़, बड़ा नावाटांड़, अमरपुर, गोविंदपुर पश्चिम यह चारों पंचायत को नगर निगम में शामिल करने के लिए प्रस्ताव भेजा जा चुका है। इसी के विरोध में घटवार घटवाल आदिवासी महासभा के प्रदेश अध्यक्ष रामप्रसाद सिंह मीडिया के सामने अपनी बातों को रखते हुए कहा कि यह चारों पंचायत को पंचायत में ही रहने दिया जाए। अगर यह पंचायत को नगर निगम में शामिल करते हैं तो घटवार घटवाल आदिवासी महासभा के बैनर तले पूरे जोरदार से आंदोलन किया जाएगा।
नमस्कार, जोहार जोहार झारखंड। मैं बहादुर राय और आप देख रहे हैं स्टार सिटी 24। इस वक्त मैं गोविंदपुर प्रखंड के गोविंदपुर में हूँ और गोविंदपुर प्रखंड के चार पंचायत को नगर निगम में शामिल करने हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
धन्यवाद। और तमाम प्रखंडवासी को मेरा झारखंडी जोहार।
क्या कुछ कहिएगा, आज गोविंदपुर प्रखंड का चार पंचायत को नगर निगम में शामिल करने के लिए प्रस्ताव भेज चुकी है, इस पर लेकर आप क्या कहोगे?
इस पर हम लोग गोविंदपुर प्रखंड में हम लोग धरना प्रदर्शन एक दिवसीय सर्वदलीय हम लोग कर चुके हैं और आज हम आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि अगर दल दलगत लोग, सर्वदलीय लोग अगर इस आंदोलन को नहीं उठाएंगे और उनके नेता विधायक अगर नहीं उठाते हैं विधानसभा में या सड़क पर आंदोलन नहीं करेंगे तो घटवाल घटवाल आदिवासी महासभा के बैनर तले आज हम लोग चूँकि ये चार पंचायत जेलगढ़ा, बड़ा नवाटांड़, अमरपुर, गोविंदपुर के छः गांवों को नगर निगम में शामिल करने के लिए सरकार द्वारा प्रस्ताव डीसी को भेजा जा चुका है और हम धनबाद डीसी को ये कहना चाहते हैं और ये आग्रह करते हैं कि हम लोग इसका पुरजोर विरोध करते हैं और हम लोग मांग करते हैं।
ये पंचायत में रहने से ज़्यादा फायदा होगा या तो फिर नगर निगम रह, में रहने से ज़्यादा फायदा होगा इस क्षेत्र के लोगों को?
देखिए, अभी तो नगर निगम का, धनबाद नगर निगम का हालत मतलब सब लोग से जो है ना छुपा हुआ नहीं है, किस तरह का जो है ना वहाँ के गरीब जनता, आदिवासी, बेरोजगार, मजदूर, किसान लोग जो है ना रह रहे हैं। और ये जो है ना पंचायत को काट करके फिर से अगर नगर निगम में शामिल करता है तो उस माने हम पंचायत में जितने आराम से रह रहे हैं उससे कहीं जिल्लत का ज़िंदगी हमको नगर निगम में जो है ना झेलना पड़ेगा। उसका जो है ना आ, क्या कहते हैं, पानी का टैक्स लगेगा, बिजली का चार गुना टैक्स बढ़ जाएगा और आपको जो है ना समय पर बिजली आपूर्ति नहीं होती है, आ, मकान का टैक्स लगेगा, दुकान का टैक्स लगेगा, बहुत सारा जो है ना माने टैक्स लगेगा। ना जो है ना हमारा पंचायत में सही से जो है ना माने रोड सड़क ये है, इस क्षेत्र में ना विकसित क्षेत्र है, है ना, ये पंचायत क्षेत्र है, ये गांव है, सुदूर गांव है, ग्रामीण क्षेत्र है। और यहाँ जो है ना मतलब किसान लोग, किसान वर्ग के लोग, मजदूर वर्ग के लोग इन गांवों में अधिक रहते हैं, जिसके चलते हम लोग इसका विरोध करते हैं कि अगर नगर निगम में इस गांव को अगर सम्मिलित किया जाता है तो उसको जो है ना ये अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, जो मतलब उसमें माने प्रक्रिया है और जो टैक्स है वो भरपाई नहीं कर सकते हैं। इसलिए हम सरकार से और सरकार के जो आला अधिकारी ज़िले में हैं उनसे मेरा आग्रह है कि इन पंचायतों को जो है ना नगर निगम में शामिल ना किया जाए। और यदि सरकार ये हठधर्मिता करती है कि नगर निगम में शामिल करेंगे ही, तो हम लोग आगामी जन आंदोलन करने के लिए हम लोग बाध्य होंगे। और ये हम लोग आग्रह करते हैं और प्रशासन और शासन के लोगों से हम ये कहना चाहते हैं कि समय रहते हुए इन जो है ना प्रस्ताव को वापस जो है ना किया जाए, नहीं तो हम लोग जन आंदोलन करेंगे सड़क से सदन तक, ये हम लोग कटिबद्ध हैं।
तो ये थे घटवार घटवाल आदिवासी महासभा के प्रदेश अध्यक्ष जी। इसका कहना है कि हम लोग अगर नगर निगम में शामिल हो जाते हैं तो बहुत कठिनाइयों से हम लोग का सामना करना पड़ता है, इसीलिए हम लोग को पंचायत में हैं, हम लोग को पंचायत में ही रहने दिए जाए। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जोहार।